हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश हुआ है तो आज के इस वीडियो ममलग जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में Cell में से Unwanted Space यानि कि Extra Space को कैसे हटाते हैं ठीक है Microsoft Excel पर इससे पहले भी कई सारे important topic में cover कर चुका हूँ दिस्क्रिप्शन में playlist का link दिया हुआ है वहां से जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं तो चली शुरू करते हैं आज का वीडियो वीडियो पूरा देखीगा क्योंकि सबसे पहले हम formula की मदद से Extra Space को हटाएंगे उसके बाद उस formula को हटाना भी सीखेंगे तो जैसे कि आप देख रहा है इस column में बहुत सारा Extra Space आपको दिख रहा होगा ठीक है हर cell में आपको लगबग लगबग दिख रहा होगा Extra Space तो यहां से Extra Space हटाने के लिए हम इस column का इस्तमाल करेंगे तो सबसे पहले इस cell पर हमने यहां पर क्लिक कर दिया अब यहां पर हमें formula क्या type करना है सबसे पहले हमें is equal to type करना है उसके बाद हमें type करना है C-L-E-A-N clean अब clean का function नीचे आ गया इस डबल क्लिक कर दिजे ठीक है तो bracket open हो गया यहां यहां पर हमें type करना है T-R-I-M उसके बाद trim का function आ गया इस पर क्लिक कर दिजे तो trim का function open हो गया ठीक है अब हमें अपनी cell select करनी है तो यह cell को हमने यहां पर select कर लिया उसके बाद bracket यहां पर close कर दिजे ठीक है उसके बाद inter press कर दिजे keyboard अब यह yes बोला है मिलाब yes or no कर रहा है तो यहां पर yes पर click कर दिजे तो ज अब हमें क्या करना है formula हटाना सीखना अभी आप देख सकते हैं कि यहां कहीं भी आप click करेंगे तो यहां देखिए यह formula यहां पर show कर रहा है clean trim का formula ठीक है तो आप क्या करना है इसको पूरे को यहां से यहां तक select कर लिए Ctrl C से select copy कर लिए Ctrl C से copy कर लिया उसके बाद हमको जा जाना है home tab में हमें paste में जाना है तो यहां पर click कर दीजे और यहां paste value में से पहले वाले को select कर दीजे ठीक है 123 रिखा हुआ है इसको select कर दिया हमने जैसे आप इस पर click करेंगे तो formula यहां से अब हट चुका है अब यहां पर आप कहीं भी click करेंगे तो देखिए कोई formula यहां पर नहीं show कर रहा है